मैंने अपने लड़ू पुपाल जी के लिए बनाई है चोली और कैप दोनों एक साथ इसे बनाना फ्रेंस बहुत ही आसान है मैं दो कलर से बनाई हूं आप लोग सिंगल कलर से भी से बना सकते हूं और यह नीवेर का ड्रेस है मैं इसका जो घेर है उसका भी मैं वीडियो बना बनानी है मुझे अलोग फ्रेंड्स नमस्ते और विल्कम बैक मैं चैनल देखास की टिवीटी आइडियाज में आप सब लोगों को बहुत बहुत स्रावित हैं अगर मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आया है तो प्लीज लैक शेर कमेंट करें मेरे चैनल को सब्सक्राब जरू करें चैनल को भी प्रेश करें थाकि आने वाला हर वीडियो का नोटेशी की सण आपको मिलता रहें अब मैं तर्ट चेन के अंदर में डवल क्रॉस्ट आ बनानी है और इसथरह से पूरे इस ओने रो में मुझे हर एक चैन के अंदर से डवल्कॉस आ बनानी है और अब देखिए complete हो चुके हैं, तो यहाँ पर मेरे 40 double cross या बनकर तयार हूँ है, यही से इम प्रोसेस से मैं और 3 लाइन बनाऊंगी, मेरून के बाद ये लो, उसके बाद मेरून, उसके बाद ये लो, इस तरह से मैं 4 लाइन यहाँ पर बना कर रखी हूँ, और इसके उपर से अब म तो मुझे बनानी है, टोपी के लिए, कैप के लिए, यहाँ पर मुझे skip करने होगी 12 chain, 13 chain के अंदर से मैं मेरून कलर से, फिर से मुझे double cross या बनानी है, और ये मैं बनाऊंगी 16 double cross या, 16 chain के अंदर से 16 double cross या बनानी है, गाइज देखिए, 16 double cross या बनानी है, यहाँ पर तयार हो चुके हैं, 16 हो चुके हैं, इधर से मैंने 12 skip किये हैं chain, और इधर से भी मैं 12 chain को skip कर रखी हूँ, और बिल्कुर बीच ओ बीच यहाँ पर कैप के दिये 16 double cross या बनानी है, और इस तरह से मैं 4 row यहाँ पर complete करी हूँ, चार लाइन मुझे बनानी है, मेरे उन से ही मैं बना रहे हूँ, और फिर इस देखिए मैं यहाँ पर उनको cut नहीं करी हूँ, यहाँ पर मुझे दोनों को इस तरह से पकड़ लेनी है, डबल करते हुए, और यहाँ पर मुझे करनी है stitch, मैं तो क्रोशिया से stitch कर रही हूँ, दोनों तरब का जो chain आता है, उसके अंदर से मैं क्रोशिया को डालनी है, एक बार इस तरब से, एक बार इस तरब के chain में डालते हुए, क्रोशिया को पुलेन को लाकर यहाँ पर slip stitch से जोड़ देनी है, हर एक chain के अंदर से इसी तरह से मुझे chain को slip stitch से जोड़ देनी है, और इस तरह से पूरे लॉक हो जाएंगे, आप लोग चाहे तो सुई धागा से भी, सुई sweater का जो needle आता है, उससे भी आप लोग इसे stitch कर सकते हैं, और इस तरह से क्रोशिया से भी बहुत ही आसान से stitch हो जा जरूर बनाएं और अगर यह वीडियो जड़ा भी पसंद आएं तो प्लीज लाइक शेर कमेंट करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करें देखी प्रेंस यह तो stitch हो चुके हैं और मैंने उलिन को cut करती हूँ, लॉक करते हुए और इसे बढ़ियां से यहाँ पर लॉक करते हुए, उसके बाद मैं साथ से इसके cut करके फिर दिखाती हूँ उलिन को बढ़ियां से यहाँ पर सेप करनी होती ही नहीं, तो खुल जाने का डर रह जाता है। बहुती कुपसूरत से चोली और कैप दोनों एक साथ तयार हुए हैं, यहाँ पर आप लोग डोरी भी लगा सकते हैं, यहाँ फिर बटन भी लगा सकते हैं, और अगर आप लो झाल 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